जय हिंद। कैसे हैं दोस्तों? आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो आपके लिए जो है lucent के जो प्रश्न हैं एग्जाम में बनते हैं, उसी से रिलेटेड आज हम लोग देखेंगे प्रश्न। तो कुछ इसमें हम लोग ट्रिक से संबंधित प्रश्न देखेंगे। ट्रिक कैसा कैसा है, हर एग्जाम में पूछा जाता है प्रश्न यहाँ से। तो बहुत बेसिक से आप लोगों के लिए लाए हैं, ट्रिक भी होंगे इसमें, कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न भी होंगे जो हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आप लोग इस video को देखिएगा और आप लोग इस video को भी शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने प्रश्नों पर। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो lucent GK gs हो जाएगा। यहाँ पे जो हमने लिए हैं ये सारे प्रश्न, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ से देख लीजिए, कह रहे हैं यहाँ पे कि जो पकी पाकिस्तान से सटे भारत के जो राज्य हैं उनको हम लोग ट्रिक की सहायता से याद करेंगे। किसकी सहायता से याद करेंगे? तो ट्रिक की सहायता से याद करेंगे, जो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे याद करना होगा तो हम लोग ट्रिक देखेंगे तो पंगु राज, कौन सा ट्रिक हो जाएगा? पंगु राज। प से पंजाब हो जाएगा, इसके बाद ग से गु से गुजरात, र से राजस्थान और ज से जम्मू कश्मीर। तो ये जो जितने भी राज्य आप लोगों को बताए हैं ये पाकिस्तान से सटे हुए राज्य हैं। याद हो जाएगा, क्लियर है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं ट्रिक नंबर हम लोग दूसरे पे। यहाँ पे देख लीजिए जो ट्रिक नंबर दूसरा है जो हम लोग का, वह है ग्रीन हाउस गैस से रिलेटेड। ग्रीन हाउस जो गैसें हैं उनको हम लोग किस तरीके से याद कर सकते हैं, ये हम लोग ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। तो यहाँ पे जो ट्रिक दिया गया है देख सकते हैं कि मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैसेस, मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैसेस। तो मी से क्या होगा? तो मी से यानी याद कीजिएगा मीथेन हो जाएगा। मी से क्या होगा? तो मीथेन हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे मी से तो पता चल गया, अगर नी से बात करेंगे तो न, यहाँ पे जो न है इससे हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड। इससे क्या होगा? नाइट्रस ऑक्साइड हो जाएगा। ये समझ गया। अब का का प्रयोग आया, का से याद कीजिएगा कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पे देख सकते हैं क से क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। ठीक है, तो मी से मीथेन याद कीजिएगा, न से नाइट्रस ऑक्साइड याद कीजिएगा, क से कार्बन डाइऑक्साइड याद कीजिएगा। आगे देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो जलवा दिया गया था, जलवा यानी आप लोग याद कीजिएगा उसका जलवाष्प हो जाएगा, और यो से योनि याद कीजिएगा योजोन हो जाएगा। तो ये जो आप लोगों को पांचों बताए हैं, पांचों ये ग्रीन हाउस के तत्व माने जाते हैं। पांच तत्व जो आप लोग को बताएं ये ग्रीन हाउस गैस से रिलेटेड है। ओजोन याद कीजिएगा, जल वाष्प हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, नाइट्रस ऑक्साइड हो जाएगा और मीथेन याद हो जाएगा। तो बहुत बार यहाँ से एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। क्लियर है? चलेंगे प्रश्न आगे, हम लोग देखेंगे ट्रिक नंबर तीसरे को। यहाँ पे जो ट्रिक नंबर तीसरा है कि आकार और गहराई से महासागरों को याद करने के लिए कौन सा ट्रिक हो जाएगा। आकार का भी जो कह सकते हैं जो महासागर होते हैं उनका आकार कितना है और कितना गहराई है, इसको हम लोग ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिएगा पैसा, ट्रिक जो हो जाएगा हम लोग का पैसा, P A I S A, पैसा जरूर आप लोग याद कीजिएगा, पैसा तो सब लोग जानते हैं। तो पी से पैसा मतलब पी से याद करिएगा पैसिफिक ओशियन, पी से पैसिफिक ओशियन, ए से अटलांटिक ओशियन, आई से इंडियन ओशियन, ए से साउथर्न, साउथर्न एशियन और ए से याद कीजिएगा अरबिक ओशियन। तो ये सारे चीज आप लोगों को याद करना होगा, आकार और गहराई, ये जो महासागर है इनको आप लोग लाइन से याद कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे इसका सीक्वेंस है मीटर दिया गया है। अगर हम लोग देखेंगे तो इक्याई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, मतलब पंद्रह करोड़ पचपन लाख यहाँ पे इस तरह आप लोग याद कर सकते हैं। तो इस तरह आगे भी देख सकते हैं यहाँ पे इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, तो छिहत्तर, ए, सात करोड़ सड़सठ लाख बासठ हजार हो जाएगा। तो आप लोग इस तरह याद कर सकते हैं। लेकिन इस तरह के प्रश्न कभी कभार एग्जाम में आ जाते हैं जो हाई लेवल के एग्जाम होते हैं। लेकिन अग-, अगर आप लोग ट्रिक वाला याद करते, याद कर सकते हैं पैसा, तो ये सारे पूछे जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे हम लोग ट्रिक नंबर देखेंगे चौथा। देखिए अच्छा सा ट्रिक ये है चौथा, बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से एग्जाम में प्रश्न बहुत बार आए हैं। सिखों के जो दस गुरु हैं उनको हम लोग किस तरीके से याद करेंगे, जो सिखों के दस गुरु हैं उनको हम लोग किस तरीके से याद कर सकते हैं। तो थोड़ा सा इसका ट्रिक लंबा हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बताया गया है ट्रिक में कि नानक अंग दान कर, नानक अंग दान कर अमर हो राम के पास चले गए। ये कह रहा है कैसे याद करेंगे कि जो नानक है अपना जो उनके पास अंग है, जो हम लोग के शरीर में अंग है, उसको दान करके, क-, किस, किसको दान करके, तो अंग को दान करके वह अमर हो राम के पास चले गए। किसके पास? तो अमर हो राम के पास चले गए। लेकिन अर्जुन ने गोविंद की राय ली, लेकिन अर्जुन ने गोविंद की राय ली और कितनी बहादुरी से खुद गोविंद बन गए। तो ये सिखों के दसवें, दस जो गुरु हैं उनको याद करने का ट्रिक है। नानक अंग दान कर अमर हो गए, राम के पास चले गए, लेकिन अर्जुन ने गोविंद की राय ली और कितनी बहादुरी से खुद क्या बन गए, गोविंद बन गए। तो देख सकते हैं यहाँ पे।
फर्स्ट नंबर पर गुरु नानक होंगे, गुरु अंगद देव दूसरे नंबर पर, गुरु अमरदास चौथे नंबर पर, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन, गुरु हर गोविंद और सात नंबर पर गुरु हर राय। इसके बाद देख लीजिए आठ नंबर पर जो गुरु हर किशन, गुरु तेग बहादुर और दस नंबर पर तो पता है गुरु गोविंद सिंह हो जाएंगे। तो ये बहुत प्रश्न अच्छा सा यहाँ से बनता है कि सिखों के दसवें गुरु निम्नलिखित में से कौन से हैं। तो सिखे के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह हो जाएंगे। सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह हो जाएंगे, पहले नानक हो जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं पहले नंबर पर गुरु नानक हो जाएंगे, ये याद कीजिएगा। और दूसरा नंबर पर अंगद को याद कीजिएगा, गुरु अंगद, और सबसे लास्ट में याद कीजिएगा उनको गुरु गोविंद सिंह। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न हर बार एग्जाम में जिक्र करता है, हमेशा पूछता रहता है। अगर बात करेंगे ट्रिक नंबर पाँच की बात करते हैं तो जो कोयला उत्पादक जो प्रमुख देश होते हैं उसको हम लोग किस तरीका से याद कर सकते हैं। तो ट्रिक जो हो जाएगा हम लोग का कब हो जाएगा, कब के मतलब सी से चाइना हो जाएगा, चीन हो जाएगा, ए से यूएसए और बी से भारत हो जाएगा। तो कब याद कीजिएगा, जो कोयला उत्पादक करने वाला जो सबसे प्रमुख है वह हो जाएगा चीन, यूएसए और भारत। यही तीनों जो देश हैं ये कोयला उत्पादक करते हैं। तो सबसे नंबर पर यह भी प्रश्न आता है कि सब सर्वाधिक कोयला उत्पादन करने वाला देश कौन सा हो जाएगा। तो आप लोग के दिमाग में तुरंत इसका उत्तर याद हो जाना चाहिए कि कोयला उत्पादक करने वाला जो सबसे महत्वपूर्ण देश जो हो जाएगा उसका नाम क्या हो जाएगा, तो चाइना हो जाएगा। उसका नाम क्या होगा, चाइना हो जाएगा। इसके बाद यूएसए और इसके बाद भारत हो जाएगा अपना देश। आगे देखेंगे हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है कि राष्ट्रीय उद्यान और जीवमंडल और भारत का भंडार, ये तीनों चीज हम लोग देखेंगे इसमें, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर हम लोग देखेंगे तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, तो यहाँ पे देखेंगे कैंप बेल खाड़ी हो जाएगा। कौन सा, तो कैंप बेल खाड़ी। यहाँ पे गैलाथिया होगा। इसके बाद आगे देखेंगे, आगे चलेंगे तो महात्मा गांधी मैरीन, महात्मा गांधी मरीन, जिसे आज के डेट में वंडूर कहा जाता है। कहाँ पे, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, जिसे आज के डेट में महात्मा गांधी जो मरीन है इसे किस नाम से जाना जाता है, तो वंडूर के नाम से जाना जाता है, समझ गए। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो मध्य बटन द्वीप हो जाएगा। यहाँ पे कौन सा द्वीप हो जाएगा, तो मध्य बटन द्वीप हो जाएगा। यहाँ पे जो रेड कलर का जो साइन अप किया गया है, रेड कलर का जो किया गया है, ये बहुत इंपॉर्टेंट किया गया है क्योंकि यहाँ से प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। तो माउंट हैरियट, जिसका नया नया नाम आज के समय में हो जाएगा माउंट मणिपुर हो जाएगा। तो नया नाम जरूर याद कीजिएगा क्योंकि माउंट हैरियट जो प्रश्न में आएगा, लेकिन अब जो प्रश्न बनेंगे ये नए नाम से रिलेटेड बनेंगे। माउंट मणिपुर हो जाएंगे, उत्तर बटन द्वीप यहाँ पे हो जाएगा, मध्य बटन द्वीप भी है और उत्तर बटन द्वीप भी हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे रानी झांसी समुद्री हो जाएगा, यहाँ पे सैडल पीक, और इसके बाद देखेंगे साउथ बटन आइलैंड जो भारत का छोटा एनपी होता है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से भारत का छोटा एनपी कौन सा हो जाएगा, तो आप लोग जरूर याद कीजिएगा, जरूर आपके दिमाग में तुरंत प्रश्न आ जाना चाहिए कि सर पढ़ाए थे साउथ बटन आइलैंड जो भारत का सबसे छोटा एनपी होता है। क्लियर है? आगे बढ़ेंगे, देख लीजिए आंध्र प्रदेश की ओर चलते हैं। आंध्र प्रदेश में चलेंगे तो पॉपीकोडा, इसके बाद जो राजीव गांधी जिसको रामेश्वर के नाम से जाना जाता है, और जो श्री वेंकटेश्वर झील, यहाँ पे जो श्री वेंकटेश्वर झील जो हो जाएगा ये आंध्र प्रदेश में हो जाएगा। समझ गए? अरुणाचल प्रदेश की बात करेंगे तो मोलिंग और नमदफा, ये कहाँ पे हो जाएगा? मोलिंग और नमदफा, याद कीजिएगा। नमदफा कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। मोलिंग कहा जाता है, ये अरुणाचल प्रदेश में। असम की बात करते हैं तो असम अपने नाम से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे एक सिंग वाले गेंडे, एक सिंग वाले गेंडे के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध जो माना जाता है असम माना जाता है। काजीरंगा नेशनल पार्क यहाँ पे है और काजीरंगा नेशनल पार्क में ही एक सिंग वाले गेंडे पाए जाते हैं। समझ गए? डिब्रू डिब्रू सैखोवा यहीं पे हो जाएगा और देहिंग पटकई यहीं पे है। कहाँ पे? देहिंग पटकई असम में और डिब्रू सैख को खोवा ये असम में हो जाएगा। प्रश्न आगे बढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे जो मानस राष्ट्रीय national park, Nameri national park, Narangi और राय मोनस, ये सारे चीज याद कीजिएगा, हर एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बनते हैं। चलेंगे हम लोग उत्तराखंड की बात करेंगे। उत्तराखंड की बात करेंगे तो Jim Corbett national park, Jim Corbett national park पुराना नाम जो था इसका हैली और रामगंगा के नाम से जानते थे इसको नेशनल पार्क को। ये भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान था जिम कार्बोनेट नेशनल पार्क। ये भी प्रश्न आता है कि जिम कार्बोनेट नेशनल पार्क कहाँ पे है, तो उत्तराखंड में हो जाएगा। इस तरह तो अब प्रश्न बनते नहीं है, लेकिन मिलान करने वाले से रिलेटेड प्रश्न बनते हैं। एक तरफ मिलान करने वाला, एक तरफ राज्य दे देगा और एक तरफ जो है नेशनल पार्क दे देगा। आपको वहां पे सही तरीका से मिलान करना होगा, समझ गए। गंगोत्री और गोविंद ये भी याद कीजिएगा कहाँ पे, तो उत्तराखंड में हो जाएगा। नंदा देवी, राजा जी और फूलों की घाटी, ये कहाँ पे हो जाएगा? नंदा देवी जो हो जाएगा ये भी उत्तराखंड। राजा जी राष्ट्रीय उद्यान और फूलों की घाटी जो हो जाएगा ये कहाँ पे होगा, तो ये भी उत्तराखंड में हो जाएगा, समझ गए। आगे चलते हैं पश्चिम बंगाल की तरफ हम लोग चलेंगे। पश्चिम बंगाल में देखेंगे बक्सा, गोरुमारा, जल जल्दापाड़ा, ने, नेओरा घाटी और सिंघालीली, ये सारे चीज कहाँ पे हो जाएंगे, तो पश्चिम बंगाल में हो जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहे हैं आप लोगों को, ध्यान में रखिएगा। सुंदरबन देख सकते हैं यहाँ पे, सुंदरबन जो है ये राय बंगाल के लिए प्रसिद्ध माना जाता है। यहाँ पे जो सबसे जो सुंदरबन है सबसे ज्यादा प्रसिद्ध किसके लिए? चीता के लिए माना जाता है। किसके लिए? तो चीता के लिए माना जाता है। आगे हम लोग चलेंगे विश्व के जो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के नाम और जो उनके मुख्यालय हैं उसको हम लोग थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखने के लिए चलिए हम लोग देखते हैं। पहला जो हो जाएगा अरब लीग का मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? अरब लीग का मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? तो काहिरा हो जाएगा। अरब लीग का मुख्यालय काहिरा हो जाएगा, याद करते चलिएगा। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ हो जाएगा? लंदन हो जाएगा। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय लंदन। आगे बढ़ते हैं हम लोग तीसरे नंबर देखिए, तीसरा जो है कि संयुक्त राज्य, संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन, इसका मुख्यालय वियना हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ पे होगा दोस्तों? तो ये वियना हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, पेट्रोलियम उत्पादक देशों का जो संगठन है जिसको ओपेक कहा जाता है, इसका मुख्यालय भी वियना हो जाएगा। कहाँ पे? वियना हो जाएगा, पेट्रोलियम उत्पादक देशों का संगठन। इसके बाद जो संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन है इसकी भी जो मुख्यालय है वियना हो जाएगा। समझ गए। आगे बढ़ेंगे, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, इसका मुख्यालय भी वियना है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, इसका मुख्यालय भी वियना है। आगे देखिए, जो संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन है, संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन है एफ ए क्यू, इसका मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? तो इसका मुख्यालय रोम होगा। सार्क का मुख्यालय सात नंबर देखेंगे, सार्क का मुख्यालय, इसका मुख्यालय काठमांडू। सार्क का मुख्यालय कहाँ पे दोस्तों? काठमांडू। इसके बाद क्वेश्चन आठ नंबर देखेंगे कि यूरोपीय संसद का मुख्यालय कहाँ पे है? तो लक्जमबर्ग हो जाएगा। लक्जमबर्ग जो है ये यूरोपीय संसद का मुख्यालय है। तो आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, केवल जो इंपॉर्टेंट चीज है उसको हम बताते चलेंगे। क्वेश्चन नंबर नौ देखेंगे कि United National United Nation Children Education and Education Fund, इसका मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? तो न्यूयॉर्क में हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? तो द हेग में हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पे होगा? द हेग में हो जाएगा। ग्यारह नंबर बात करेंगे प्रश्न पे कि एशिया और प्रशांत क्षेत्रों का आर्थिक और सामाजिक आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो ये बैंकॉक हो जाएगा। प्रश्न आया है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एशिया और प्रशांत क्षेत्रों का जो आर्थिक और सामाजिक आयोग का मुख्यालय है ये बैंकॉक हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर बारह चलेंगे तो परस्पर आर्थिक सहायता परिषद का मुख्यालय मास्को हो जाएगा। परस्पर आर्थिक सहायता परिषद का मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? तो मास्को। इंटरपोल का मुख्यालय ये हो जाएगा फ्रांस में, लियोन हो जाएगा। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? फ्रांस में हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह है राष्ट्रमंडलीय राष्ट्र अध्यक्ष सम्मेलन, इसका मुख्यालय स्ट्रांसबर्ग हो जाएगा। इसका मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? तो स्ट्रांसबर्ग हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर कि एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला हो जाएगा। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला है। यूरोपीय क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे कि यूरोपीय ऊर्जा आयोग, इसका मुख्यालय कहाँ पे होगा दोस्तों? तो इसका मुख्यालय जिनेवा में हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि पश्चिमी एशिया आर्थिक आयोग का मुख्यालय बगदाद हो जाएगा। पश्चिमी एशिया आर्थिक आयोग का मुख्यालय बगदाद हो जाएगा। अठारह देखिए, कह रहे कि एशिया और प्रशांत क्षेत्रों का आर्थिक और सामाजिक आयोग का मुख्यालय कहाँ पे है? तो बैंकॉक हो जाएगा। कहाँ पे? बैंकॉक। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, कह रहे कि संयुक्त राज्य संयुक्त राष्ट्र संघ, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो न्यूयॉर्क सिटी और कहाँ पे हो जाएगा इसका मुख्यालय? तो न्यूयॉर्क सिटी हो जाएगा। और इसकी स्थापना की बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राज्य की स्थापना तो 24 अक्टूबर 1945, 24 अक्टूबर 1945 इसका स्थापना हुआ था। बीस देखिए, कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय नैरोबी में हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र पर्या, पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय नैरोबी। इक्कीस नंबर, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क सिटी, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क सिटी। विश्व व्यापार संगठन W T O world trade organisation, इसका मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? तो इसका मुख्यालय दोस्तों हो जाएगा जिनेवा हो जाएगा। कहाँ पे हो जाएगा? तो जिनेवा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करेंगे, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय ये भी जिनेवा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पे हो जाएगा? तो जिनेवा हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न बात करते हैं, यहाँ पे जो दिया है general agreement on traffic and trade GATT का जो मुख्यालय है, इसका भी मुख्यालय कहाँ पे होगा? जिनेवा हो जाएगा। पच्चीस नंबर बात करेंगे, यूरोपीय कॉमन मार्केट का मुख्यालय, ये भी जिनेवा हो जाएगा। और छब्बीस चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ, जो यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ का मुख्यालय, इसका भी मुख्यालय जिनेवा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, कह रहे हैं कि यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय, इसका भी मुख्यालय जिनेवा है। समझ गए इतना। अब खेलों से संबंधित हम लोग शब्दावली की तरफ चलते हैं। जो यहाँ पे दिया है क्वेश्चन नंबर वन में कि गुगली चाइनमैन सैंड्रिस किस खेल से संबंधित है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। गुगली चाइनमैन सैंड्रिस जो हो जाएंगे ये क्रिकेट से संबंधित है। किससे? तो क्रिकेट से संबंधित। क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि dribble booking throw in flag किस खेल से संबंधित है, ये फुटबॉल से है। ड्रिबल याद कीजिएगा, आया है प्रश्न इस बार। बुकिंग, थ्रो इन और फ्लैग ये किस खेल से संबंधित है दोस्तों? तो फुटबॉल से हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे, बुल्ली स्कूप ड्रिबल डी बुली हो जाएगा, स्क्रूप हो जाएगा, इसके बाद ड्रिबल हो जाएगा, डी हो जाएगा। ये किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से याद कीजिएगा। किससे? तो हॉकी से। चौथा की बात करेंगे deuce, court, double fault, smash, ये चारों चीज याद कीजिएगा। ड्यूस हो जाएगा, इसके बाद दूसरा कोर्ट होगा, तीसरा डबल हो जाएगा और चौथा फॉल्ट और पांचवा स्मैश हो जाएगा। ये जो है लॉन टेनिस से संबंधित है। किससे? तो लॉन टेनिस है। पांच की बात करेंगे गैमिट, इसके बाद चेकमेट, तीसरा जो होगा नाइट, चौथा हो जाएगा फीड। ये जो होगा किस खेल से संबंधित हो जाएंगे? ये किस खेल से संबंधित है? तो ये शतरंज से संबंधित है। किस खेल से संबंधित है? तो शतरंज से संबंधित हो जाएंगे। छह की बात करेंगे कि double Nelson, dog fall, heave, ये देख लीजिए डबल नेल्सन, इसके बाद डॉग फॉल और तीसरा हीव, ये किस खेल से संबंधित है? तो ये कुश्ती से रिलेटेड है। किससे? कुश्ती से। क्वेश्चन नंबर सात की बात करेंगे टी हो जाएगा, इसके बाद दूसरा की कैडी, तीसरा आयरन, चौथा जीगर, ये चारों चीज हो जाएगा। ये किस खेल से संबंधित है? ये गोल्फ से संबंधित है। किससे? तो गोल्फ से। आठ की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, अस्लेम याद करेंगे, अस्लेम, इसके बाद डमी, ग्रैंड स्लैम, तीसरा हो जाएगा। ये तीनों चीज किस खेल से संबंधित है? तो ब्रिज से संबंधित है। किस खेल से संबंधित है? तो ब्रिज से। क्वेश्चन नंबर नौ की बात करेंगे, नॉकआउट, इसके बाद डाउन जिसको बोलते हैं, पंच, बेल्ट, ब्लो, किस खेल से संबंधित है? तो मुक्केबाजी से रिलेटेड है। किससे? तो मुक्केबाजी से। और दस नंबर की बात करेंगे वाटरफ्लाई, फ्री स्टाइल, ब्रेस्ट स्ट्रोक, ये किस खेल से संबंधित है? तो ये जो हो जाएंगे ये तैराकी से रिलेटेड हो जाएंगे। तो समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे कि double Dutch, smash, love, net deuce किस खेल से संबंधित है? तो ये बैडमिंटन से संबंधित है। किस खेल से संबंधित है? तो ये बैडमिंटन से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर बारह बात करते हैं, smash, double hit, net fault किस खेल से संबंधित है? तो वॉलीबॉल से हो जाएंगे। किस खेल से? वॉलीबॉल से। और तेरह की बात करेंगे चेज, कॉसलेन, चेजर, एक्टिव किस खेल से संबंधित है? तो खो खो से रिलेटेड है। तो ये तेरह चीज आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे चौदह है, सबसे लास्ट हो जाएगा home, diamond, feature, home run, इसके यह जो है किस खेल से संबंधित हो जाएगा? तो बेसबॉल से हो जाएगा। तो ये सारे चीज आप लोगों को बताए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो आप लोग इस वीडियो को शेयर करिएगा। हम लोग मिलते हैं ऐसे ही बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। मैथ आप लोग को भी कराएंगे, रीजनिंग भी कराएंगे और जीके जीएस भी कराएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ट्रिक के साथ करेंगे, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तो ऐसे ही धमाकेदार प्रश्नों के साथ। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा, शेयर करते रहिएगा, ठीक है।